नमस्कार साथियों। साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं नीले थोथे के बारे में। हमें फसलों में इसका उपयोग करना है या नहीं करना है, यह फसलों के लिए लाभदायक है या नुकसानदायक है, और अगर हमें इसे फसलों में इस्तेमाल करना है तो कब करना है और कितनी मात्रा में करना है और किन-किन फसलों में इसका उपयोग हमको करना है। क्या हम इसे किसी और खाद के साथ मिक्स करके डाल सकते हैं और इसका रिजल्ट कैसा होता है। copper sulphate की संपूर्ण जानकारी साथियों इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। आप कृपा करके वीडियो पूरा देखिएगा साथियों, कहीं आपसे कोई महत्वपूर्ण जानकारी ना छूट जाए। तो साथियों बने रहें अंत तक, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते हैं और आते रहेंगे साथियों। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले साथियों मैं बताना चाहूँगा कि नीला थोथा जो है वो बहुत ही अच्छा फंगीसाइड है। इसके इस्तेमाल से फसलों में फंगस को दूर रखा जा सकता है। साथियों हम विभिन्न प्रकार के फंगीसाइड इस्तेमाल करते हैं फंगस को दूर करने के लिए, और कई बार हमें रिजल्ट अच्छे मिल जाते हैं और कई बार रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते हैं। तो देखिए, एक बार आप नीला थोथे का उपयोग भी करके देखें, ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देगा। देखिए, नीला थोथा दो रूप में आता है साथियों, एक तो पाउडर में आता है, दूसरा ढेले में आता है। और हम सलाह देंगे कि आप ढेले वाला पाउडर लेकर आएँ, वो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि जो पाउडर है उसमें कुछ मिलावट के चांस बन सकते हैं। विभिन्न प्रकार की महंगी जो फंगीसाइड आती हैं साथियों, उनका उपयोग हम करते हैं। अगर आपके पास बजट की कमी है, महंगे महंगे आप फंगीसाइड और दवाइयाँ नहीं ले सकते हैं, तो आप ये बहुत ही अच्छी और देसी दवा है ये नीला थोथा। इसको साथियों सभी प्रकार की फसलों में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। बस हमें ध्यान रखना है कि जो हमारी जो बड़ी फसलें हैं उनमें हमें अच्छी मात्रा रखनी है और जो छोटी फसलें हैं उसमें हमें कम मात्रा रखनी है। जैसे कि एक उदाहरण मैं दूंगा, जैसे कि गन्ने की फसल एक बड़ी फसल कहलाती है साथियों, तो इसमें हमें नीले थोथे की मात्रा को बढ़ाकर हमें खेतों में इस्तेमाल करना है। इसके इस्तेमाल से साथियों फंगस पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है, और अगर हम फंगस आने के पहले अगर हम इस्तेमाल कर लें तो ये फसलों को फंगस से बचा लेता है साथियों, फंगस लगने नहीं देता है। कि इसकी डोज की अगर बात करें साथियों, तो जैसे जो बड़ी फसलें हैं, जैसे कि हमारे गन्ने की फसल है, तो उसमें आप दो से तीन किलोग्राम आप ले सकते हैं। ये प्रति एकड़ के हिसाब से हमको ये नीला थोथा इस्तेमाल करना है। देखिए, जैसे कि पहले ही मैंने आपसे कहा कि ये दो तरीके से बाज़ार में उपलब्ध है, एक तो पाउडर में, दूसरा ढेले के रूप में। तो हमें ढेले के रूप में लेके आना है साथियों, और उसको बारीक अच्छी तरीके से उसको कूट लेना है, पीस लेना है।
उसके बाद हमें इसको खेतों में छिड़काव कर देना है। साथियों, एक बात और ध्यान रखें कि अगर फंगस का अटैक बहुत ज़्यादा आपको समझ में आ रहा है तो ही आप जो हमारी मात्रा हमने जो बताई है वो लीजिए, और अगर फंगस कम है या आप शुरुआती दौर में इसका उपयोग करना चाहते हैं जब आपके खेतों में फंगस नहीं है, तो आप इसको, इसकी मात्रा घटा दें, आप दो किलोग्राम ही आप इसकी मात्रा रखें। लगभग 20 से 25 दिन तक ये लगातार काम करता है और हमारी फसलों को फंगस से सुरक्षित रखता है। जैसे कि मैंने कहा कि इसे हम दूसरे खाद में मिला सकते हैं, तो हाँ, आप ज़रूर इसको दूसरी खादों में मिला सकते हैं, यूरिया के साथ आप मिला सकते हैं। लेकिन अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए है तो इसे अकेले उपयोग करें, इसके साथ किसी अन्य खाद को ना मिलाएं। साथियों, हम तो सलाह देंगे कि आप नीला थोथा का उपयोग अपनी फसलों में एक बार ज़रूर करें, क्योंकि इसके बेहद ही फायदे हैं। फंगस को तो दूर करेगा करेगा, साथ ही कुछ ये पोषक तत्व भी हमारे पौधों को प्रदान करता है, जो copper sulphate की जो कमी होती है उसको ये दूर करता है। अगर वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी आपके किसान साथियों को भी उपलब्ध हो सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।